दोस्तो अगर आप अपने core को completely train करना चाहते हैं और अगर आप सोचते हैं कि सिर्फ apps के access करने से ही आप अपने core को पूरा train कर सकेंगे तो आप ये बिल्कुल गला सोच रहे हैं दोस्तो हमारे core में सिर्फ हमारे apps ही नहीं बलकि हमारे obliques भी आते हैं जिनें आपको अपने apps के साथ train करना होता है दोस्तो आपने अक्सर अपने apps के side में कुछ muscles देगी होंगी इस तरह की दोस्तो इन muscles को ही हम obliques कहते हैं जो कि हमारे core का एक काफ़ी important हिस्सा होता है दोस्तो आप जितना अपने apps और obliques को train करते हैं उतना ही आपके core muscles strong होती है तो दोस्तो आज हम बात करेंगे कुछ ऐसी exercises की जिन से आप अपने obliques को train कर सकेंगे और एक शांदर obliques बना पाएंगे जिसकी वज़े से आपके apps और भी ज़्यादा attractive look देंगे दोस्तो हमारे सबसे पहली exercise है hanging side leg raise दोस्तो आपको पता ही है कि apps के exercises के लिए हम hanging leg raise परफॉर्म करते हैं इसी तरह दोस्तो आपको अपने obliques के लिए भी hanging leg raise परफॉर्म करने हैं पर इसके अंदर आपको थोड़ा variation लाना होगा दोस्तो आपको इस exercise को कुछ इस तरह से perform करना है आपको leg raise करते टाइम अपने legs सीधे नहीं बलकि side में raise करने हैं जिससे आपकी obliques muscles पर effect पड़ता है दोस्तो obliques के लिए hanging side leg raise एक बहुती basic exercise है अब हैं दोस्तो हमारी दूसरे exercise जो कि है crunches दोस्तो आप crunches दो तरीके से करते हैं पहला तो है normal crunches पर दोस्तो इनी crunches को अगर आप obliques के लिए करना चाहते हैं तो दोस्तो आपको इसके अंदर थोड़ा सा change लाने की ज़रूरत है आप normal crunches में down जाने के बाद जब उपर आते हैं तो उस टाइम आपको अपने side में जाना है जिससे आपके obliques muscle stretch होती है ऐसे ही आपको दूसरी side भी करना है और इस तरह से ये crunches आपके obliques muscle को train करते हैं हमारी next exercise है दोस्तो Russian twist दोस्तो इस exercise को आप कुछ इस तरह से perform करेंगे आपको इसमें अपने हातों में weight लेकर अपनी upper body को left और right move कराना है कुछ इस तरह से आप जितना अपनी body को left और right stretch करते हैं और उन पर work करते हैं उतना ही effect आपके obliques पर आता है और एक मजबूत core आप बना पाते हैं अगली exercise पर आते हैं दोस्तो जोगी है heel touch exercise दोस्तो इसमें आपको जादा मेहनत नहीं करनी पड़ेगी आपको simple बस late जाना है और अपनी legs को bend करकर एक-एक करकर left और right अपनी heel को touch करना है कुछ इस तरह से तो इससे होगा क्या दोस्तो इससे आप regular अपने obliques को squeeze करकर stretch कर पाएंगे जैसे जैसे जब आप left और right अपनी heel को touch करेंगे हमारी आखरी exercise है दोस्तो side plank दोस्तो इस exercise में आपको plank position में आना है लेकिन दोस्तो इसमें आपको अपनी कमर के side से plank करना है कुछ इस तरह से दोस्तो आपको left और right दोनों ही sides में से इस plank exercise को perform करना है दोस्तो जैसा आप जानते ही है कि plank exercise में आपको अपनी body को जमीन से touch ना करने के लिए हवा में रखना पड़ता है जो कि काफी ज़्यादा tough हो जाता है अगर आपका weight काफी ज़्यादा है वीडियो अच्छी लगियो तो वीडियो के लिए एक like कीजिए और fitness से जूड़ी और भी वीडियो के लिए चैनल को subscribe जरूर कीजिए